नमस्कार, मैं आपका ज्योतिषी मोहन जी Nakshatravani चैनल से माँ तारा को प्रणाम करते हुए, अपने गुरु को प्रणाम करते हुए आप सबों का बहुत बहुत नमन। आज का विषय है शुक्र का राशि परिवर्तन। शुक्र कन्या राशि में जा रहे हैं, जहां शुक्र नीच के होते हैं। बुध की राशि कन्या में शुक्र हमेशा नीच के होते हैं। तो शुक्र के राशि परिवर्तन में क्या-क्या अंतर सभी राशि वाले को पड़ने जा रहा है, इस विषय पर छोटी सी चर्चा करेंगे। शुक्र का राशि परिवर्तन 3 नवंबर को सुबह पाँच बज के तेरह मिनट और तेरह सेकंड पर कन्या राशि में होने जा रहा है, जो 30 नवंबर 2023 तक एक बज के तेरह मिनट तेरह सेकंड तक कन्या राशि में रहेंगे। शुक्र एक ऐसा ग्रह है कि जिसके कमजोर होने से काफी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। शुक्र भौतिकता का कारक है, शुक्र सेक्स का कारक है, शुक्र लग्जरी का कारक है। शुक्र फिल्मों में काम करने वाले के लिए सबसे बड़ा कारक ग्रह है। शुक्र फैशन डिजाइनिंग, डिजाइनिंग का कारक ग्रह है। यानी शुक्र के बिना जिंदगी जो है नर्क से भी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला है। नर्क के तुल हो जाएगा अगर शुक्र किसी का बहुत ज़्यादा खराब होता है तो। तो शुक्र राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं 3 नवंबर को सुबह पाँच बज के तेरह मिनट पर कन्या राशि में, जहां नीच के रहेंगे। तो क्या नीच के शुक्र सबों को खराब रिजल्ट देंगे? तो इस विषय पर भी एक ये विषय बड़ा ही गूढ़ विषय है कि नीच के शुक्र कैसे रिजल्ट देंगे। शुक्र उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में ही रहेंगे, जिसके स्वामी सूर्यदेव हैं। और यहां पर मैं बता दूं कि सूर्यदेव भी नीच के हैं, शुक्र खुद नीच के हैं और जिन नक्षत्र में रहेंगे सूर्य के नक्षत्र में, और सूर्य भी नीच के हैं। 17 नवंबर तक सूर्य नीच के रहेंगे। तो बड़ा ही अजीबो गरीब सवाल है और अजीबो गरीब जवाब होगा इसका।
तो सबसे पहले हम विचार करते हैं मेष राशि पर। मेष राशि वाले, आपके लिए शुक्र कन्या राशि में जो जा रहे हैं 3 नवंबर को सुबह पाँच बज के तेरह मिनट पर। कन्या राशि आपके छठे भाव की राशि है, जिसके स्वामी बुध होते हैं और बुध आपके बैठे हुए हैं सप्तम स्थान पर। शुक्रदेव नीच के हैं और सूर्य के ही नक्षत्र में हैं। सूर्यदेव खुद नीच के हैं और राहु के नक्षत्र में है। राहु ट्रांजिट करके आपके बारहवें भाव में चल गए हैं मीन राशि में। तो मेष राशि वाले, आपको विशेष सावधान रहने की जरूरत है। झंझट राय से आपको ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है। केस मुकदमा में ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है। शत्रु आपके ज्यादा प्रबल होंगे। किसी भी तरह का अनैतिक संबंध से आपको दूर रहने की जरूरत है। हालांकि व्यापार में थोड़े से आपको लाभ होने की स्थिति बनती है, लेकिन गलत रास्ते पर चलने की भी स्थितियां आपकी बन जाती हैं। बैंक से लोन लेने की स्थिति बन जाती है। महिलाओं से गलत संबंध रखने की स्थिति बन जाती है। केस मुकदमा में काफी मुसीबत का सामना करने की स्थिति बन जाती है। शुक्र उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में 12 नवंबर तक रहेंगे। 12 नवंबर को दस बज के अड़तीस मिनट एम पर शुक्र चले जाएंगे चंद्र के नक्षत्र में। और चंद्रमा तो बहुत तेज ग्रह है, हमेशा आगे पीछे होते रहते हैं। और चंद्रमा आपके फोर्थ स्थान के स्वामी हैं। माता के स्वास्थ्य पर आपको ध्यान देनी ही होगी। हालांकि माता से आपको काफी लाभ होने की स्थितियां बनती हैं। 12 नवंबर से लेके 24 नवंबर तक शुक्र रहेंगे आपको चंद्रमा के नक्षत्र में, तो इस समय थोड़े से आपको फायदा मिलने की संभावनाएं बनती हैं, क्योंकि 17 नवंबर के बाद सूर्यदेव आपके अष्टम में चले जाएंगे। तो सूर्यदेव के अष्टम में जाने के कारण पिता को भी थोड़े से तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है। प्रशासनिक अधिकारियों से थोड़े से आपको मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। 12 नवंबर से लेकर 17 नवंबर तक जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उनको भी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। पिता के स्वास्थ्य की दिक्कत होगी 12 नवंबर के बाद। 24 नवंबर 2023 से छः बज के तैंतीस मिनट एम पर शुक्र चले जाएंगे मंगल के नक्षत्र में। और मेष राशि वाले मंगल आपके लग्नेश हैं और मंगल अष्टम में रहेंगे।
तो शुक्र का ट्रांजिट आपके लिए कहीं से भी अच्छा ट्रांजिट नहीं है। 24 नवंबर 2023 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक का समय काफी सावधानी से व्यतीत करनी होगी आपको, क्योंकि शुक्र अष्ट, मंगल अष्टम में रहेंगे, मंगल लग्नेश हैं आपके। हालांकि मेष राशि वाले को अष्टमेश का दोष मंगल का नहीं लगता है, मंगल अपने ही राशि में रहेंगे और मंगल रहेंगे शनि के नक्षत्र में, तो घटना दुर्घटना से आपको बचनी है, लेकिन अचानक धन का लाभ आपको होगा। तो 24 नवंबर से लेके 30 नवंबर तक का समय आपके लिए सावधानी वाली समय है। जमीन जायदाद के व्यापारी के लिए अच्छा समय नहीं होगा, घटना दुर्घटना से आपको बचनी है। आपको करनी क्या है, सबसे ज्यादा आपको सुंदरकांड का पाठ करना है, हनुमान जी का स्मरण करना है, हनुमान जी का पाठ करना है और हनुमान जी के चरण में हर मंगलवार को पान का बीरा चढ़ाना है और वहीं बैठकर हनुमान चालीसा के पाठ करनी है, काफी लाभ होगा आपको। शुक्र का ट्रांजिट आपके लिए अच्छा ट्रांजिट नहीं है, ध्यान रखेंगे। हर तरह से मुसीबत का सामना करना पड़ेगा, पैसे कौड़ी की भी दिक्कत होगी, पत्नी के स्वास्थ्य में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ेगा, कोर्ट कचहरी में परेशानी का सामना करना पड़ेगा। वृषभ राशि वाले, शुक्र का राशि परिवर्तन नीच का होने जा रहा है। 3 नवंबर सुबह से पाँच बज के तेरह मिनट तेरह सेकंड पर शुक्रदेव कन्या राशि में चले जाएंगे, आपके सिंह राशि को छोड़कर, और शुक्र आपके पंचम स्थान में चले जाएंगे। शुक्र आपके कुंडली में लग्नेश हैं, लग्न भाव के स्वामी हैं, और शुक्र आपकी कुंडली में छठे स्थान के स्वामी हैं और छठे स्थान से बारहवें में रहेंगे। बहुत सारे कर्ज से आपको मुक्ति मिलेगी, यानी कि बारह तीन नवंबर से लेके बारह नवंबर तक शुक्र रहेंगे सूर्यदेव के नक्षत्र में और सूर्य आपके रहेंगे नीच के छठे स्थान पर, तो कर्ज से मुक्ति मिलेगी। जो प्रशासनिक अधिकारी हैं, महिलाएं विशेष करके, आपका काफी लाभ होगा। संतान सुख मिलेगा, जिन्हें संतान सुख नहीं उन्हें संतान सुख मिलेगा। भौतिकता में वृद्धि होगी, भौतिकता में किसी भी तरह की कमी नहीं होगी, पैसे का आगमन अच्छा होगा। लेकिन 17 नवंबर 2023 तेईस तक सूर्यदेव नीच के रहेंगे और 17 नवंबर 2023 को सूर्यदेव चले जाएंगे वृश्चिक राशि में, जो आपके सप्तम भाव की राशि है। ये समय 17 नवंबर के बाद ये समय आपका काफी अच्छा रहेगा। 12 नवंबर 2023 को दस बज के अड़तीस मिनट पर शुक्रदेव चले जाएंगे चंद्रमा के नक्षत्र में और चंद्रदेव आपके तृतीय स्थान के स्वामी हैं। पराक्रम आपका काफी बढ़ा हुआ रहेगा। दाम्पत्य जीवन में थोड़े से तनाव कम होंगे। विदेश से आपको लाभ होने की स्थिति होगी। दवा के विक्रेता को काफी लाभ होगा। शुक्र का 12 नवंबर 2023 को हस्त नक्षत्र में जाएंगे और ये आपको काफी लाभ दिलाएंगे। 24 नवंबर 2023 से शुक्रदेव चले जाएंगे छह बज के तैंतीस मिनट एम पर मंगल के नक्षत्र में और मंगल आपकी कुंडली में बहुत अच्छे ग्रह नहीं है। मंगल आपकी कुंडली में बारहवें स्थान के स्वामी हैं, लेकिन व्यापार स्थान के स्वामी मंगल ही हैं और मंगल रहेंगे व्यापार स्थान पर। 24 नवंबर 2023 से लेकर 30 नवंबर तक मंगल व्यापार स्थान पर रहेंगे। जमीन जायदाद के व्यापारी को बहुत जबरदस्त लाभ होगा। साथ ही साथ प्रशासन से आपको काफी मदद मिलने की उम्मीदें हैं। उच्चाधिकारियों से आपको काफी लाभ होगा। पुलिस सेवक को लाभ होगा। धन लक्ष्मी की प्राप्ति होगी। तो शुक्र का राशि परिवर्तन वृषभ राशि वाले आपके लिए काफी अच्छे संकेत लेके आएंगे। शुक्रदेव की सप्तम दृष्टि सीधे पड़ेगी आपके आय भाव पर, जहां राहु देव मौजूद रहेंगे। तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा समय होगा। लेकिन महिलाओं की कद्र करें आप, और विशेष करके जो भी व्यक्ति गलत आचरण में है, गलत महिलाओं के संगति में है, उसे दूर कर लें। शुक्र का राशि परिवर्तन वृषभ राशि वाले आपके लिए बहुत अच्छा होने जा रहा है। हर तरफ से आपको लाभ मिलेगा। आपको करनी क्या है, आप श्री सूक्तम का पाठ प्रतिदिन करें, यानी 3 नवंबर से लेके 30 नवंबर तक प्रतिदिन श्री सूक्तम का पाठ करें और लक्ष्मी जी के मंत्रों का जाप करें। शुक्रवार के दिन भगवती को खीर का भोग लगावें, गाय के दूध का खीर का भोग लगावें।
और लक्ष्मी जी का मंत्र ओम श्री ह्रीं श्रीं कमले कमलालय प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्री ह्रीं श्रीं ओम महालक्ष्मी नमः और श्री सूक्तम का पाठ करें, काफी लाभ होगा आपको। शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए अच्छे संकेत हैं। हालांकि शुक्र नीच के रहेंगे तो थोड़े से स्वास्थ्य पर आपको ध्यान देना है, विशेष करके जब शुक्र मंगल के नक्षत्र में रहेंगे, यानी 12 नवंबर 2023 से लेके 24 नवंबर 2023 तक शुक्र चंद्रमा के नक्षत्र में रहेंगे, जो अच्छे रिजल्ट्स आपको देंगे। 24 नवंबर के बाद शुक्र मंगल के नक्षत्र में चले जाएंगे 30 नवंबर तक, तो थोड़े से स्वास्थ्य पर विशेष परहेज रखें, गाड़ी घोड़ा सलीके से चलावें। आपके लिए शुक्र का राशि परिवर्तन अच्छे रिजल्ट देते हैं और देंगे। थोड़े सी इत्र लगा के रखें, चंदन का इत्र लगाएं, काफी लाभ होगा आपको। मिथुन राशि, शुक्र का राशि परिवर्तन आपके चतुर्थ भाव में होने जा रहा है और शुक्र नीच के रहेंगे, शुक्र केतु के साथ भी रहेंगे। जीवन साथी से थोड़े से तकरार आपको ज्यादा रहेंगे। जीवन साथी के स्वास्थ्य से थोड़े से आपको परेशानी हो सकती है। जीवन साथी का ऑपरेशन हो सकता है। भौतिक सुख में थोड़े से अभाव आपके हो सकते हैं, लेकिन कर्म के क्षेत्र आपके अच्छे रहेंगे। शुक्र 3 नवंबर 2023 को सुबह पाँच बज के तेरह मिनट पर कन्या राशि में जा रहे हैं, जहां केतु पहले से बैठे हुए हैं और केतु चित्रा नक्षत्र के हैं। तो पत्नी का ऑपरेशन वगैरह होने की संभावनाएं आपकी बढ़ती हैं 30 नवंबर 2023 तक। लेकिन शुक्र थोड़े से भौतिक सुख में आपके अभाव कराएंगे। शुक्र सूर्य के नक्षत्र में रहेंगे और शुक्र सूर्य के नक्षत्र में रहेंगे। सूर्य भी नीच के आपके पंचम स्थान में बैठे हुए हैं, शुक्र भी नीच के हैं। तो 17 नवंबर 2023 तक सूर्य नीच के रहेंगे। 17 नवंबर 2023 को सूर्य जो है आपके चले आएंगे छठे स्थान पर। तो नीच के सूर्य थोड़े से संतान पर थोड़े से विपरीत प्रभाव दे सकते हैं। जो प्रशासनिक अधिकारी हैं थोड़े से विपरीत प्रभाव आप पर आ सकते हैं। जो महिलाएं प्रशासनिक अधिकारी हैं आप पर भी विपरीत प्रभाव आ सकता है, तो थोड़े से ध्यान रखने की जरूरत है आपको। 12 नवंबर 2023 को आठ बज के अड़तीस मिनट ए एम से शुक्र चले जाएंगे चंद्रमा के नक्षत्र में। चंद्रमा आपके धन भाव के कारक हैं, धन भाव के स्वामी हैं। माता से आपको लाभ होगा, महिलाओं से आपको लाभ होगा, पैटर्नल प्रॉपर्टी का जो प्रॉब्लम है वो दूर होगा।
तो ये समय आपके लिए अच्छा समय रहेगा। चंद्रमा बहुत तेज ग्रह है, सवा दो दिन ही एक राशि में रहते हैं, लेकिन ये अच्छा फल देंगे आपको। अब 24 नवंबर 2023 को छह बज के तैंतीस मिनट सुबह से शुक्रदेव चले जाएंगे चित्रा नक्षत्र में, यानी मंगल के नक्षत्र में चले जाएंगे, जो 30 नवंबर तक मंगल के नक्षत्र में रहेंगे। और मंगल उस समय रहेंगे आपके वृश्चिक राशि में, जो आपके छठे भाव की राशि है। जो जमीन जायदाद का काम करते हैं, थोड़े से आपको परेशानी होगी। शत्रुओं का आप पूर्ण समन करेंगे। साथ ही साथ जो लेबर सप्लाई का काम करते हैं, आपके लिए अच्छा समय होगा। जो माइंस और मिनरल्स का काम करते हैं, आपके लिए 24 नवंबर 2023 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक अच्छा समय रहेगा। इस समय थोड़े से रिजल्ट्स आपको अच्छे मिलेंगे। अनैतिक संबंध से आपको दूर रहना है। शत्रुओं का तो समन करेंगे, लेकिन शत्रु आपको परेशान कर सकते हैं। जो जमीन के व्यापारी हैं, सोच समझ के काम करेंगे। अत्यधिक खर्च रहेगी आपको। घर के लिए लग्जरी सामान आप खरीद सकते हैं, ईएमआई के चक्कर में डूब सकते हैं, कर्ज माथे पे ज़्यादा रहेगा, तो सोच के सब काम करें। तो आपको करनी क्या है, हनुमान चालीसा का तो पाठ करना ही है आपको, श्री सुक्तम का पाठ आपको जरूर करना है और दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जाप जरूर करना है आपको। विदेही देवी कल्याणम विदेही परमाश्रियम रूपम देही जयम देही यशो देही दिशो जयी। लाभ मिलेगा आपको। तो शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए बहुत जगह अच्छे रहेंगे और बहुत जगह बुरे रहेंगे। हर काम को सोच समझ के करें। शुक्र नीच के होके आपके चतुर्थ स्थान में बैठे हुए रहेंगे, तो थोड़ी सी सुख की कमी तो होगी ही होगी। अब आते हैं हम कर्क राशि पे। कर्क राशि, शुक्रदेव आपके इलेवेंथ स्थान के स्वामी हैं और शुक्रदेव आपके सुख भाव के स्वामी हैं। और शुक्र का राशि परिवर्तन आपके तीसरे हाउस में हो रहा है, कन्या राशि में, जहां साथ में केतु बैठे हुए हैं चित्रा नक्षत्र में, मंगल के नक्षत्र में। तो शुक्र का राशि परिवर्तन तीसरे स्थान पर जो सूर्य के नक्षत्र में हो रहा है, और सूर्य खुद नीच के हैं, शुक्र खुद नीच के हैं। पराक्रम की काफी कमी रहेगी आप में, थोड़े से डरे डरे महसूस करेंगे आप। जो व्यक्ति फिल्म लाइन में है, मीडिया सेक्टर में है, आपका उत्थान होगा। तो शुक्र 3 नवंबर को सुबह पांच बज के तेरह मिनट पर कन्या राशि में जाएंगे और 12 नवंबर 2023 तक शुक्र रहेंगे आपके सूर्य के ही नक्षत्र में। सूर्य आपके कुंडली में धन भाव के स्वामी जरूर हैं, तो पैटर्नल प्रॉपर्टी में जो प्रॉब्लम चल रहा होगा आपका वो थोड़ा दूर होगा। लेकिन आपको विशेष ध्यान रखनी है, जो हृदय रोगी हैं, शुक्र भी नीच के हैं, सूर्य भी नीच के हैं, और सूर्य स्वाति नक्षत्र में रहेंगे, राहु के नक्षत्र में। राहु ट्रांजिट करके आपके मीन राशि में आ गए हैं और सूर्य से राहु बैठे हुए हैं छठे में। स्वास्थ्य पर आपको ध्यान रखने की बहुत ज़्यादा जरूरत होगी। पराक्रम भी आपका कम जाएगा। विदेश से आपको जो लाभ होने वाला था वो भी रुका हुआ रहेगा। मीडिया सेक्टर वाले को लाभ होंगे, फिल्म सेक्टर वाले को लाभ हो सकते हैं, लेकिन बिचौलियों से आपको सावधान रहना होगा, ये समय अच्छा नहीं है। 12 नवंबर 2023 को आठ बज के अड़तीस मिनट ए एम पर शुक्र चले जाएंगे चंद्रमा के हस्त नक्षत्र में, और चंद्रदेव हैं आपके लग्न के स्वामी, आपके राशि के स्वामी। चंद्रमा बहुत तेज ग्रह हैं, हमेशा आगे पीछे दाहिने बाएं, यानी सवा दो दिन ही एक राशि में रहेंगे चंद्रमा। तो ऐसे में आपको सबसे पहले अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना है, हर गलत काम से अपने आप को बचाना है, महिलाओं का पूर्ण रूप से सम्मान करना है, विदेश की सेवा को स्थगित करनी है। हालांकि विदेश से थोड़े बहुत लाभ आपको हो सकते हैं, लेकिन शुक्र भौतिक सुख में भी आपके कमी कराएंगे, क्योंकि शुक्र चतुर्थ स्थान के स्वामी हैं आपके और बैठे हुए हैं बारहवें स्थान में नीच के होके, तो उसमें भी कमी कराएंगे। हालांकि शुक्र आय भाव के भी स्वामी हैं आपके, तो विदेशों से थोड़े से आय में आपको बढ़ोतरी होगी, विदेशों से थोड़े से आय आपको हो सकते हैं, लेकिन ये समय आपके लिए अच्छा नहीं होगा। जो व्यक्ति अनैतिक कार्य में रत हैं, जो व्यक्ति गलत संबंधों में रत हैं, वो अपने आप को सही करें। 24 नवंबर 2023 के बाद, यानी 24 नवंबर 2023 से छह बज के तैंतीस मिनट सुबह से शुक्र चले जाएंगे मंगल के नक्षत्र में। मंगल आपके कुंडली में प्रबल योग कारक ग्रह हैं, तृतीय पंचम स्थान के स्वामी हैं और दसम स्थान के स्वामी मंगल हैं, और मंगल बैठे हुए रहेंगे आपके पंचम स्थान पर। संतान से लाभ होगा, जिनको संतान नहीं है संतान की उम्मीदें जागेंगी। पराक्रम आपका बढ़ा हुआ रहेगा, जमीन जायदाद से आपको काफी लाभ होगा, फैशन डिजाइनर वाले को काफी लाभ होगा।
मंगल की दूसरी राशि आपका मेष राशि है, जहां पर बृहस्पति देव काफी पावरफुल स्थान में रहेंगे और सूर्य के शुक्र के ही नक्षत्र में रहेंगे। तो 24 नवंबर 2023 से आपको काफी लाभ मिलने जा रहा है। प्रॉपर्टी डीलर को लाभ मिलेगा, जो पुलिस सेवक हैं उनको लाभ मिलेगा, जो महिलाएं पुलिस सेवक हैं आपको लाभ मिलेगा, मान प्रतिष्ठा आपको मिलेगी। लेकिन सावधानी रखनी है आपको, शुक्र आपके बहुत अच्छे ग्रह नहीं है। माता के स्वास्थ्य पर विशेष सावधानी रखनी है। तो आपको करनी क्या है, सबसे पहले शुक्र के मंत्रों का जाप आपको जरूर करना है। प्रतिदिन नहा धोआ के सबसे पहले शुक्र के मंत्रों का जाप करें। ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः, ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः। साथ ही साथ श्री सूक्तम का पाठ आप जरूर करें, दिन में कम से कम सुबह में एक बार। पत्नी से संबंध खराब होने न दें, जो महिलाएं हैं पुरुषों से संबंध न खराब करें, आपको बहुत लाभ होगा। सिंह राशि, शुक्र आपकी कुंडली में तीसरे स्थान के स्वामी हैं, शुक्र आपके कुंडली में कर्म स्थान के स्वामी हैं। शुक्र नीच के होके आपके आ जाएंगे दूसरे स्थान पर धन भाव में, बुध की राशि में, और बुध आपके रहेंगे शुक्र की राशि में, बृहस्पति के नक्षत्र में। सिंह राशि वाले आपका भाग्योदय होगा, जबरदस्त आपका भाग्योदय होगा। जो चीज खत्म हो चुका है पराक्रम से उस चीज को अपने पास आप ले आवेंगे। धन दौलत की वृद्धि होगी आप में। शुक्र 3 नवंबर 2023 को पांच बज के तेरह मिनट पर कन्या राशि में जाएंगे, नीच के रहेंगे, केतु के साथ रहेंगे, लेकिन आपको लाभ दिलावेंगे। ध्यान रखने की बात है कि आपके पैटर्नल प्रॉपर्टी पर आपकी बहन की दृष्टि हो सकती है, आपकी बुआ की दृष्टि हो सकती है, तो थोड़े से सावधानी बरतने की जरूरत है। लेकिन आपका पराक्रम इतना बढ़ा हुआ रहेगा। शुक्रदेव 12 नवंबर तक रहेंगे सूर्य के ही नक्षत्र में, और सूर्य आपके पराक्रम भाव में नीच के बैठे हुए हैं। कोई भी आपसे उलझेगा तो वो आपसे जीत नहीं पाएगा। 12 नवंबर 2023 को दस बज के अड़तीस मिनट पर शुक्र चले जाएंगे चंद्र के नक्षत्र में। ऐसे में थोड़े से आपको ध्यान देनी है।
कर्म के क्षेत्र में थोड़े से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। ईएमआई पर बहुत सारे सामान आप खरीद सकते हैं, जिसके कारण आपको ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। 12 नवंबर 2023 से लेकर 24 नवंबर 2023 तक शुक्र चंद्रमा के नक्षत्र में रहेंगे। चंद्रमा आपके बारहवें भाव के स्वामी हैं। जो व्यक्ति केस मुकदमा में पड़े हुए हैं, डाइवोर्स में पड़े हुए हैं, उनके लिए भी अच्छा समय नहीं होगा। हर काम को सोच समझ के करने की जरूरत है। सिंह राशि वाले 12 नवंबर 2023 से लेकर 24 नवंबर 2023 तक अत्यधिक पराक्रमी नहीं होना है। जो महिलाएं हैं पुरुषों का आदर करें, जो पुरुष हैं महिलाओं का काफी आदर करें, लेकिन शुक्र आपको धन संपदा संपत्ति देंगे ही देंगे। 24 नवंबर 2023 से छह बज के तैंतीस मिनट पर शुक्रदेव चले जाएंगे मंगल के नक्षत्र में और मंगल बैठे हुए रहेंगे आपके वृश्चिक राशि में, जो आपके चतुर्थ स्थान की राशि है। माता से लाभ होगा, जमीन जायदाद के कारोबारी को काफी लाभ होगा, जो प्रशासनिक सेवक हैं आपको काफी लाभ होगा। इसी समय यानी कि 17 नवंबर के बाद सूर्यदेव चले जाएंगे आपके वृश्चिक राशि में 17 नवंबर 2023 को, और सूर्य का नीचत्व खत्म हो जाएगा। लेकिन जो हृदय रोगी हैं सावधानी से काम करेंगे, आपके लिए समय अच्छा नहीं होगा। 24 नवंबर 2023 से 30 नवंबर 2023 तक शुक्र रहेंगे आपके मंगल के नक्षत्र में, चित्रा नक्षत्र में, और मंगल भी आपके चतुर्थ स्थान पर रहेंगे। माता के स्वास्थ्य से परेशानी होगी, जीवन साथी से परेशानी होगी, जीवन साथी के स्वास्थ्य से परेशानी होगी, काफी पैसे बिना मतलब के खर्च होंगे आपके। भाग हालांकि अब प्रबल रहेगा, लेकिन कर्ज लेने की भी नौबत आपकी आ सकती है। तो 24 नवंबर 2023 से 30 नवंबर 2023 तक शुक्र जब तक रहेंगे नीच के और मंगल के नक्षत्र में, आपके लिए अच्छा समय नहीं होगा। ऐसे में आपको हनुमान चालीसा का प्रतिदिन पाठ करना है, सूरज को जल चढ़ानी है, गायत्री मंत्र का पाठ करना है, साथ ही साथ शुक्र के मंत्रों का जरूर जाप करें आप। ओम द्राम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः, ओम द्राम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः। और खास करके घर को बिल्कुल साफ सुथरा रखें, शरीर को बिल्कुल साफ रखें, चंदन के इत्र का प्रयोग करें, लाभ होगा आपको। कन्या राशि वाले, शुक्र का राशि परिवर्तन आप ही की राशि पे हो रहा है। कन्या राशि पे जहां शुक्र नीच के होते हैं। शुक्र 3 नवंबर 2023 को सुबह पाँच बज के तेरह मिनट तेरह सेकंड पर कन्या राशि में चले जाएंगे और वहां पर केतु पहले से बैठे हुए हैं 29 डिग्री 48 कला पर मंगल के नक्षत्र में। मंगल आपकी कुंडली में अच्छे ग्रह नहीं है, तो थोड़े से स्वास्थ्य पर आप ध्यान देंगे। 3 नवंबर से लेके 12 नवंबर तक शुक्र रहेंगे सूर्य के नक्षत्र में और सूर्यदेव आपके द्वितीय भाव में बैठे हुए हैं, नीच के होके मंगल के साथ बैठे हुए हैं। थोड़े से कुटुंब परिवार से ज्यादा आपको मतभेद रहेगा। सूर्यदेव आपकी कुंडली में 12वें स्थान के स्वामी हैं। विदेश से भी थोड़े से नुकसान होने की संभावना है। विदेश में किसी भी तरह का निवेश आप ना करें। स्वास्थ्य पर अपना विशेष ध्यान दें। चिड़चिड़ाहट थोड़ी सी बढ़ी हुई रहेगी आपकी, खर्च अधिक होगा। साथ ही साथ जीवन साथी से भी थोड़े से तनाव रहेंगे आपको। तो शुक्र का राशि परिवर्तन 3 नवंबर से लेके 12 नवंबर 2023 तक, जब तक सूर्य के नक्षत्र में रहेंगे शुक्रदेव, आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलने वाले नहीं हैं। 12 नवंबर 2023 को दस बज के अड़तीस मिनट सुबह में शुक्रदेव चले जाएंगे आपके चंद्रमा के नक्षत्र में और चंद्रदेव आपके 11वें स्थान के स्वामी हैं। घूमने फिरने का प्रोग्राम बनेगा। आय की स्थिति काफी अच्छी रहेगी। माता से आपको काफी लाभ होने की स्थिति रहेगी। मन आपका काफी प्रसन्न रहेगा। ये समय यानी कि 12 नवंबर 2023 से लेकर 24 नवंबर 2023 का समय आपका शुक्र के राशि परिवर्तन में काफी अच्छा समय रहेगा। काफी शौक मौज में रहेंगे, घूमने फिरने में रहेंगे, हर तरह से अच्छे रिजल्ट्स आएंगे आपको। अब देखते हैं 24 नवंबर 2023 से लेके 30 नवंबर 2023 तक शुक्रदेव रहेंगे आपके मंगल के चित्रा नक्षत्र में। मंगल आपकी कुंडली में अच्छे ग्रह नहीं है। मंगल आपकी कुंडली में अष्टम भाव के स्वामी है। मंगल आपकी कुंडली में तीसरे स्थान के स्वामी है और मंगल रहेंगे आपके तीसरे स्थान पर ही। सूर्यदेव भी 17 नवंबर को ट्रांजिट करके आपके तीसरे स्थान पर चले आवेंगे, उनका भी नीचत्व भंग हो जाएगा। सूर्य आपके कुंडली में 12वें स्थान के स्वामी है। विदेश से आपको इस समय लाभ होने की स्थिति बनती है।
विदेश से आपको काफी लाभ होने की स्थिति बनती है। शुक्र आपके भाग भाव के ही स्वामी है, शुक्र आपके धन भाव के स्वामी है। तो इस समय भाग आपका काफी प्रबल रहेगा। भाग के सहारे बहुत सारे काम करेंगे। जो फिल्मों में काम करते हैं, मीडिया में काम करते हैं, आपके लिए बहुत अच्छा समय होगा। तो बारह चौबीस नवंबर 2023 से लेके 30 नवंबर 2023 तक आपके लिए शुक्र जब मंगल के नक्षत्र में रहेंगे तो थोड़े से अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलने वाले हैं, लेकिन पराक्रम आपका काफी बढ़ा हुआ रहेगा। जो जमीन जायदाद के कारोबारी हैं उनको नुकसान होगा। पिता से आपको लाभ होगा, माता से आपको लाभ होगा, लेकिन फिर भी आपको सावधानी बरतने की जरूरत होगी, क्योंकि मंगल आपके अष्टम स्थान के स्वामी है, मंगल आपके तृतीय स्थान के स्वामी है, जो अष्टम से अष्टम है। वाहन आपको सावधानी से चलानी होगी, विशेष करके 24 नवंबर 2023 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक। मान सम्मान तो आपका बढ़ा हुआ रहेगा, संतान से आपको लाभ होगा। तो शुक्र का राशि परिवर्तन आप ही की राशि पर मध्यम रिजल्ट लेके ही आपके आ रहे हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स लेके नहीं आ रहे हैं, लेकिन भाग आपका काफी प्रबल रहेगा। प्रमोशंस वगैरह भी आपको मिल सकते हैं। करनी क्या है आपको? शुक्र के मंत्रों का जाप करना है। ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः। शुक्रवार को शिवलिंग पर दही का भोग लगाना है और दही से ही शिवलिंग को अभिषेक करना है और ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जाप करना है। आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए अच्छा रिजल्ट्स लेके आए। मेरी शुभकामनाएं आपको। तुला राशि, शुक्र का राशि परिवर्तन जो 3 नवंबर को सुबह पांच बज के तेरह मिनट पर होने जा रहा है, कन्या राशि में आपके बारहवें स्थान पर होगा। काल पुरुष की कुंडली में बारहवां स्थान विशेष करके मीन राशि का माना जाता है, जहां शुक्र उच्च के माने जाते हैं। यहां पर आपका शुक्र नीच के हैं, लेकिन आपके लिए शुक्र के रिजल्ट्स बहुत अच्छे होंगे। केवल आपको स्वास्थ्य पर ध्यान रखनी है। विदेश से आपको अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेंगे। शुक्र रहेंगे आपके 12 नवंबर तक सूर्य के नक्षत्र में रहेंगे और सूर्य आपके बैठे हुए हैं नीच के होके आपके तुला राशि में ही, धन भाव में ही।
तो वाणी पे कमांड रखेंगे आप, वाणी पे जैसे ही आप कमांड रखेंगे, आपकी राशि पे ही शुक्र बैठे हुए हैं जो नीच के हैं, वाणी पे थोड़े से कमांड रखेंगे, गुस्से पे थोड़े से कमांड रखेंगे, लेकिन विदेश से आपको नौकरी के बहुत अच्छे अच्छे अपॉर्चुनिटी मिलने वाले हैं। और इस दरमियान यानी 3 नवंबर से 30 नवंबर तक आप विदेश में जाएंगे, विदेश से बहुत अच्छे अच्छे अपॉर्चुनिटी आपको मिलेंगे। 12 नवंबर 2023 को शुक्र चले जाएंगे चंद्रमा के नक्षत्र में, और चंद्रदेव आपके कर्म भाव के स्वामी हैं। विदेश से अच्छे लाभ मिलेंगे आपको, खर्च की काफी अधिकता रहेगी, लेकिन विदेश से काफी लाभ मिलेगा। जो फिल्मों में काम करते हैं, मीडिया सेक्टर में जुड़े हुए हैं, आपके लिए समय काफी अच्छा होगा। 17 नवंबर को सूर्यदेव का नक्षत्र भंग हो जाएगा, सूर्यदेव चले जाएंगे आपके वृश्चिक राशि में, काफी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। प्रशासनिक अधिकारी के लिए अच्छा रिजल्ट्स मिलेगा, फिल्मों में काम करने वाले के लिए अच्छा रिजल्ट मिलेगा, लेकिन खर्च की काफी अधिकता रहेगी। अब देखते हैं कि 24 नवंबर 2023 से छह बज के तैंतीस मिनट पर शुक्र चले जाएंगे मंगल के नक्षत्र में। और मंगल कहाँ बैठे हुए हैं आपके? मंगल द्वितीय स्थान में बैठे हुए हैं, सूर्यदेव के साथ बैठे हुए हैं। 4 दिन बुध भी रहेंगे साथ में। मंगल आपकी कुंडली में दाम्पत्य जीवन के स्वामी हैं, मंगल आपकी कुंडली में धन भाव के ही स्वामी हैं। तो जो व्यक्ति प्रॉपर्टी डीलर हैं, विद्युत उपकरण का काम करते हैं, सोलर का काम करते हैं, आपके लिए समय बहुत अच्छा होगा। कुटुंब परिवार से आपको मतभेद रह सकते हैं, पिता से थोड़े से मतभेद रह सकते हैं आपको, लेकिन पिता से आपको लाभ होने की स्थितियां बनती हैं। अब देखते हैं कि 24 नवंबर 2023 से छह बज के तैंतीस मिनट पर 30 नवंबर तक शुक्रदेव रहेंगे मंगल के नक्षत्र में। ये समय आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। हालांकि पार्टनरशिप के व्यापार से थोड़े से आपको ज्यादा लाभ होंगे, लेकिन पार्टनर पर विशेष शक की दृष्टि आप रख सकते हैं। शुक्र का राशि परिवर्तन कन्या राशि में काफी आपके लिए अच्छा हो रहा है। यहां पर मैं आपको बता दूं कि शुक्र नीच के जरूर हैं, लेकिन त्रिक भाव के स्वामी भी शुक्र हैं आपके। वृषभ राशि आपके त्रिक भाव में है और उसके स्वामी आपके त्रिक भाव में बारहवें में बैठे हुए हैं, तो विपरीत राजयोग तो शुक्र दे ही रहे हैं आपको। आपके लिए काफी अच्छा समय रहेगा। नए नौकरी परिवर्तन कर सकते हैं, विदेशों से काफी लाभ हो सकता है। तो शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए अच्छे रिजल्ट लेके आएंगे। करनी क्या है आपको? घर को बिल्कुल साफ सुथरा रखना है, आपके ड्रेस बिल्कुल साफ सुथरे होने चाहिए। महिलाओं का कद्र करें।
बेटी को अपनी गोद में बैठाकर खाना खिलावें, अपने हाथ से खाना खिलावें और शुक्र के मंत्रों का जाप करें। ओम द्रौम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः। दुर्गा सप्तशती के इस मंत्र का जरूर पाठ करें। विद्यावंतम यशस्वंतम लक्ष्मीवंतम जन्म कुरु रूपम देहि जयम देहि यशो देहि दिशो जयि। काफी लाभ होगा आपको। तो शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए अच्छे रिजल्ट्स लेके आ रहा है। शुभकामनाएं आपको। वृश्चिक राशि, शुक्र का राशि परिवर्तन आपके इलेवेंथ स्थान पर होने जा रहा है। कन्या राशि में 3 नवंबर को सुबह पांच बज के तेरह मिनट पर शुक्र कन्या राशि में चले जाएंगे और शुक्र रहेंगे सूरज के नक्षत्र में रहेंगे और सूरज आपके बारहवें स्थान में बैठे हुए हैं, नीच के होकर बारहवें स्थान में बैठे हुए हैं। सूरज आपके कर्म भाव के स्वामी हैं। जो भी व्यक्ति सरकारी नौकरी करते हैं गलत काम से दूर रहें, पैसे के लेन देन से दूर रहें, हर गलत एक्टिविटी से दूर रहें आप, वरना आप दबोचे जाएंगे, पूर्ण रूप से दबोचे जाएंगे। 3 नवंबर से 12 नवंबर तक आप पूर्ण रूप से दबोचे जाएंगे, कोई काम नहीं आएगा आपको। आय की स्थिति अच्छी रहेगी, 2 नंबर के आय से बच के रहें। जो व्यापारी हैं हर तरह का टैक्स सही समय पर दें, वरना आप भी दबोचे जाएंगे। महिलाओं का सम्मान करें, आपके लिए जरूरी है। 12 नवंबर 2023 से शुक्रदेव चले जाएंगे आपके चंद्रमा के नक्षत्र में। चंद्रमा आपके भाग भाव के स्वामी है। भाग भाव और आय भाव का बड़ा ही सुंदर संगम होगा। ये समय आपके लिए काफी अच्छा होगा। भाग्य काफी प्रबल रहेंगे। माता से आपको काफी लाभ मिलने वाला है। जो शिपिंग के व्यापारी हैं, टूर एंड टूरिज्म का काम करते हैं, आपको लाभ मिलेगा। शुक्र आपको काफी अच्छे रिजल्ट देंगे। संतान के लिए भी अच्छे रिजल्ट्स होंगे। जो फिल्मों में काम करते हैं, मॉडलिंग करते हैं, फैशन डिजाइनिंग में आपके लिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट लेके शुक्र आएगा। अब शुक्र 24 नवंबर 2023 से छह बज के तैंतीस मिनट पर चले जाएंगे चित्रा नक्षत्र में, जो 30 नवंबर 2023 तक रहेंगे। चित्रा नक्षत्र के स्वामी मंगलदेव खुद हैं। मंगल बैठे हुए रहेंगे अपनी ही राशि वृश्चिक में, आपके लग्न पर, राशि पर। गुस्से का पराक्रम आपको ज्यादा होगा। जमीन जायदाद से आपको लाभ होंगे। गलत ढंग के जमीन जायदाद का कॉन्ट्रैक्ट आप ना करें। जो पुलिस सेवा में है थोड़े से सावधानी बरतने की जरूरत है। गलत ढंग, ढंग का इनकम आपको दबोच देगा। मंगल आपकी कुंडली में आप ही की राशि के स्वामी है। मंगल आपकी कुंडली में छठे स्थान के स्वामी है। हर गलत काम से आपको दूर रहनी है, गुस्से से आपको दूर रहना है।
साथ ही साथ हर इलीगल काम से, हर इलीगल संबंध से आपको दामन चुराने हैं। शुक्र नीच का है और नीच के होकर आपके आय भाव में बैठा हुआ है, गलत ढंग से आय कमाने की कोशिश आप करेंगे। करनी क्या है आपको? हर मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ करना है, प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करना है और प्रतिदिन 108 बार हंग हनुमंते नमः रांग रामाय नमः का जाप करें, आपको लाभ मिलेगा। शुक्र का राशि परिवर्तन गलत ढंग से कार्य करने वाले के लिए अभिशाप बनकर आएगा। धनु राशि वाले, शुक्र का राशि परिवर्तन आपके टेंथ स्थान में होने जा रहा है, कर्म भाव में होने जा रहा है, जहां शुक्र नीच के रहेंगे और शुक्र सूर्य के नक्षत्र में रहेंगे। 3 नवंबर के सुबह पाँच बज के तेरह मिनट पर शुक्र कन्या राशि में चले जाएंगे और शुक्र सूर्य के नक्षत्र में रहेंगे। सूर्य आपके कुंडली में आय भाव के स्वामी है, शुक्र भी नीच के हैं, सूर्य भी नीच के हैं। आय की स्थिति बहुत ज्यादा प्रबल रहेगी। गलत ढंग के आय से बचना होगा आपको, विशेष करके जो सरकारी नौकरी करते हैं, किसी भी कंपनी में उच्च अधिकारी हैं, गलत ढंग से काफी आय होंगे आपको, बचें, वरना फिर आपको बचाने वाला कोई नहीं होगा। गलत ढंग के जमीन जायदाद से बचें आप, किसी को फंसाने से बचें, महिलाओं से अच्छे संबंध रखें, हर इलीगल संबंध से दूर रहें। सूर्यदेव खुद नीच के हैं और 17 नवंबर को सूर्यदेव चले जाएंगे आपके बारहवें स्थान पर। पिता के स्वास्थ्य से आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, जीवन साथी से आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो 3 नवंबर से शुक्र सूर्य के ही नक्षत्र में रहेंगे। सूर्य आपके भाव, आपके भाग भाव के स्वामी है। आय तो होगा, भाग भी साथ देगा, लेकिन आय भी गलत हो सकते हैं, भाग भी आपको गलत, अ, रास्ते पर ले जा सकता है। तो बचना है आपको, नहीं बचेंगे तो फिर आगे भी नहीं बचेंगे। अब 12 नवंबर 2023 को दस बज के अड़तीस मिनट एम पर शुक्र चले जाएंगे चंद्रमा के नक्षत्र में। चंद्रमा आपके अष्टम भाव के स्वामी है। अब यहां पर 17 तारीख को सूर्य भी राशि परिवर्तन करके आपके बारहवें में रहेंगे। चंद्रमा आपके अष्टम स्थान के स्वामी है। अचानक धन का लाभ होगा, विदेश से अच्छे समाचार सुनने को मिलेंगे, विदेश जाने का सौभाग्य आपको प्राप्त होगा, संतान से आपको लाभ होंगे। लेकिन बहते जल में न नहाएं, गंगा में न नहाएं, समुद्र में नहाने से दूर रहें आप।
स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें, हर गलत काम से अपने आप को रोकें, हर गलत संबंध से दूर रहें। अब 24 नवंबर 2023 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक शुक्रदेव रहेंगे मंगल के नक्षत्र में। मंगल आपकी कुंडली में अच्छे ग्रह हैं, पंचम स्थान के स्वामी हैं, लेकिन मंगल कहाँ बैठे हुए हैं? तो मंगल बैठे हुए हैं आपके बारहवें स्थान पर। जमीन जायदाद के कारोबारी सोच समझ के काम करेंगे। पुलिस सेवा में जो है आपका ट्रांसफर पोस्टिंग बहुत दूर हो सकता है। ये समय 24 नवंबर 2023 से लेकर 30 नवंबर 2023 का समय आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। हालांकि फिल्मों में काम करने वाले को काफी लाभ होने जा रहा है। जो व्यक्ति विदेश से केमिकल का सप्लाई का काम करते हैं, विद्युत उपकरण सप्लाई का काम करते हैं, आपके लिए लाभ हो सकता है। पुलिस सेवक सावधानी से काम करें। तो कुल मिलाकर नीच के शुक्र का स्थिति आपके कर्म भाव में बहुत अच्छा नहीं रहेगा। किसी भी काम को अंजाम देने के लिए तैयार हो जाएंगे, काम अच्छा हो चाहे बुरा हो। ज्यादा पराक्रमी बनेंगे आप, अपने को बहुत तेज समझेंगे, जिससे आपको काफी नुकसान होगा। तो थोड़े से सावधान रहें आप। शुक्र का ट्रांजिट आपके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट लेके नहीं आएगा, माता के स्वास्थ्य से भी परेशानी देगा आपको। तो करनी क्या है आपको, हर शुक्रवार को शिवालय में दही का भोग लगावें और दही से ही आप शिव जी को अभिषेक करें और सवा किलो दही किसी महिला पुजारी को दान करें या किसी पुजारी की पत्नी को दान करें हर शुक्रवार को। और शुक्र के मंत्रों का जरूर जाप करें। ओम द्राम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः। लाभ होगा आपको। मकर राशि वाले, शुक्र आपकी कुंडली में आपके दसम स्थान के स्वामी हैं। शुक्र आपकी कुंडली में आपके पंचम स्थान के स्वामी हैं। पंचम स्थान के स्वामी शुक्र नवम स्थान में बैठे हुए हैं। बड़ा ही शानदार योग पैदा कर रहे हैं, पंचम नवम योग पैदा कर रहे हैं। संतान को बहुत लाभ होगा, कन्या संतान को बेहद ही लाभ होगा। शुक्र 3 नवंबर को सुबह में ट्रांजिट करेंगे पांच बज के तेरह मिनट पर, और शुक्र रहेंगे सूर्य के नक्षत्र में। सूर्य आपकी कुंडली में अष्टम स्थान के स्वामी हैं और सूर्य बैठे हुए हैं नीच के होके आपके दसम स्थान में। तो शुक्र भी नीच के, सूर्य भी नीच के, सूर्य अष्टम स्थान के स्वामी हैं। पिता के स्वास्थ्य से काफी परेशानी होगी, काम धाम में काफी बाधा पहुंचेगा आपको।
जो प्रशासनिक सेवक हैं, जो दवा के व्यापारी हैं, जो डॉक्टर हैं, आपके लिए मुसीबत का समय होगा, लेकिन विदेश की यात्राएं हो सकती हैं। विदेश से आपको कोई नए जॉब मिलने की संभावनाएं प्रबल रहेंगी। साथ ही साथ पैटर्नल प्रॉपर्टी से थोड़े से नुकसान हो सकते हैं, लेकिन जमीन जायदाद को आप बहुत अच्छे ढंग से मैनेज करेंगे, लेकिन फिर भी आपको थोड़े से परेशानी हो सकते हैं। 3 नवंबर से लेकर 12 नवंबर तक शुक्र रहेंगे सूर्य के नक्षत्र में। 17 नवंबर को सूर्य का ट्रांजिट हो जाएगा आपके वृश्चिक राशि में, नीचे तो सूर्य का भंग हो जाएगा। तो यहाँ पर सूर्य अच्छे रिजल्ट देंगे, शुक्र भी अच्छे रिजल्ट देंगे। प्रशासनिक सेवा को, उच्चाधिकारी वालों को, खास करके डॉक्टर को, पिता को अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। 12 नवंबर 2023 को दस बज के अड़तीस मिनट एम पर शुक्र चले जाएंगे चंद्रमा के नक्षत्र में, और चंद्रदेव आपके सप्तम स्थान के स्वामी हैं। पार्टनरशिप के व्यापार से आपको काफी लाभ मिलेगा। भाग्य आपका काफी प्रबल रहेगा। अगर महिलाएं आपके पार्टनर हैं तो आपको ज्यादा लाभ मिलेगा। पराक्रम थोड़े से आपके घटे हुए रहेंगे। हर अनैतिक संबंध से आपको दूर रहना है। खर्च की काफी अधिकता रहेगी। घूमने फिरने का काफी प्रोग्राम बनावेंगे जिससे आपके खर्च काफी बढ़ेंगे। 24 नवंबर 2023 से तीन बज के तैंतीस मिनट एम पर शुक्रदेव चले जाएंगे मंगल के नक्षत्र में, और 30 नवंबर तक मंगल के ही नक्षत्र में रहेंगे। मंगल आपके बैठे हुए रहेंगे उस समय आय भाव में, वृश्चिक राशि में। बड़ा ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। जमीन जायदाद के कारोबारी को बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जो पुलिस सेवा में है बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जो महिलाएं प्रशासन में है, पुलिस में है, आपके लिए अच्छा रिजल्ट आएगा। जो पॉलिटिशियन है आपके लिए अच्छा रिजल्ट आएगा। तो ये समय आपके लिए काफी अच्छा होने वाला है। यानी कि 24 नवंबर 2023 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक आपके लिए अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। करनी क्या है आपको? शुक्र के मंत्रों का जरूर जाप करना है। ओम द्राम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः। ओम द्राम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः। साथ ही श्री सुक्तम का पाठ करना है आपको। श्री सुक्तम के पाठ से आपको काफी लाभ होने जा रहा है। तो शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए मिला जुला रहेगा, लेकिन ज़्यादा अच्छे ही रिजल्ट्स आपको आएंगे। हर गलत काम से आपको दूर रहना है। महिलाओं का काफ़ी सम्मान करना है।
जो स्टूडेंट हैं, छात्र छात्राएं हैं, उनके लिए अच्छा समय है। विशेष करके जो छात्राएं हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है। कुंभ राशि की ओर, तो कुंभ राशि वाले शुक्र का राशि परिवर्तन आपके अष्टम स्थान में हो रहा है, नीच का अष्टम स्थान में होने जा रहा है। शुक्र 3 नवंबर सुबह पाँच बज के तेरह मिनट पर कन्या राशि में चले जाएंगे, जो आपके अष्टम भाव की राशि है, जहां केतु भी बैठे हुए हैं। चित्रा नक्षत्र में, मंगल के नक्षत्र में शुक्र आपके नीच के हैं, अष्टम भाव में बैठे हुए हैं। तो ये थोड़ा सा अच्छा नहीं है, क्योंकि शुक्र आपके चतुर्थ स्थान के स्वामी हैं और शुक्र आपके भाग भाव के स्वामी हैं। भाग भाव से बारहवें में बैठे हुए रहेंगे। हालांकि चतुर्थ भाव से शुक्र आपके पंचम में रहेंगे। कन्या संतान को लाभ होगा, लेकिन कन्या संतान के स्वास्थ्य में थोड़े से असर पड़ेंगे, उनका ऑपरेशंस वगैरह होने की संभावनाएं रहेंगी। खर्च की काफी अधिकता रहेगी, खर्च की अधिकता से आपको बचना है। ईएमआई पे सामान आपको नहीं लेनी है। विदेश का स्थिति आपकी बन सकती है, विदेश से आपको लाभ हो सकता है। 12 नवंबर 2023 तक शुक्र रहेंगे सूर्य के नक्षत्र में, जो सूर्य भी नीच के रहेंगे इस समय। 17 नवंबर को सूर्य देव चले जाएंगे आपके वृश्चिक राशि में, तो सूर्य देव का नीचत्व भंग हो जाएगा, काम धाम में आपको लाभ मिलेंगे। महिलाओं से आपको किसी तरह की लड़ाई नहीं लड़नी है, महिलाओं से आपको काफी सावधानी बरतना है, महिलाओं की काफी इज्जत करनी है। 12 नवंबर 2023 को दस बज के अड़तीस मिनट एम पर शुक्र चले जाएंगे चंद्रमा के नक्षत्र में। चंद्रमा आपकी कुंडली में छठे स्थान के स्वामी है, तो शत्रुओं से थोड़े से सावधान आपको रहना होगा। शत्रु आपको परेशान कर सकते हैं। जीवन साथी से थोड़े से आपको निराशा हो सकती है। स्त्री से थोड़े से आपको झंझट लड़ाई, महिलाओं से झंझट लड़ाई हो सकती है। हर गलत काम से आपको दूर रहना होगा। 24 नवंबर 2023 से छह बज के तैंतीस मिनट पर शुक्र चले जाएंगे मंगल के नक्षत्र में और मंगल रहेंगे आपके दसम स्थान पर अपने ही राशि में। मंगल आपकी कुंडली में तीसरे स्थान के स्वामी हैं और मंगल आपकी कुंडली में दसम स्थान के स्वामी हैं। शुक्र आपके भाग भाव के स्वामी हैं और भौतिक सुख के स्थान के स्वामी हैं, यानी चतुर्थ स्थान के स्वामी हैं। शुक्र भाग भाव से बारहवें में बैठे हुए तो भाग तो आपका प्रबल नहीं रहेगा, लेकिन शुक्र जब मंगल के नक्षत्र में जाएंगे तो कर्म के क्षेत्र आपके बढ़ेंगे, पराक्रम आपका बढ़ेगा, जमीन जायदाद के कारोबारी को लाभ होगा।
लेकिन जो व्यक्ति वकील हैं, जो व्यक्ति माननीय जज हैं, आपको हर एक्टिविटीज पर अपनी नज़र रखनी होगी, दूसरे की एक्टिविटीज पर नज़र रखनी होगी, आपके पीछे लोग पड़े हुए रहेंगे, तो आपको सावधानी रखने की ज़्यादा ज़रूरत है। हर मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ करें। शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए बहुत अच्छा राशि परिवर्तन नहीं है। हर मंगलवार को मंगल सुंदरकांड का पाठ करना जरूरी है। साथ ही साथ दुर्गा सप्तशती के कवच का पाठ करना आपके लिए सबसे न्याय न्यायत जरूरी होगा। दुर्गा सप्तशती का कवच का पाठ करें, आपका कोई बाल बांका नहीं कर सकता है। तो थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत होगी आपको। मीन राशि, सबसे पहले शुक्र का राशि परिवर्तन होगा आपको तीन नवंबर सुबह पांच बज के तेरह मिनट पर कन्या राशि में, और शुक्र रहेंगे सूर्य के नक्षत्र में, सूर्यदेव बैठे हुए रहेंगे आपके अष्टम भाव में, नीच के रहेंगे, और शुक्र सूर्यदेव भी राहु के नक्षत्र में रहेंगे। राहु का ट्रांजिट हो चुका है आपके लग्न पर। पहले आप अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देंगे, स्वास्थ्य पर पूरा ध्यान देंगे। महिलाओं से आपको लाभ होने जा रहा है, होटल व्यापारी को लाभ होगा, पार्टनरशिप के व्यापारी को लाभ होगा, मान सम्मान आपका बढ़ेगा। लेकिन स्वास्थ्य पर ध्यान दें। सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस तक, सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस को सूर्यदेव चले जाएंगे आपके वृश्चिक राशि में, नीचे तो खत्म हो जाएगा। और बारह नवंबर दो हज़ार तेईस को दस बज के अड़तीस मिनट पर शुक्र चंद्रमा के नक्षत्र में रहेंगे। चंद्रदेव आपके पंचम स्थान के स्वामी हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आवेगा बारह नवंबर दो हज़ार तेईस के बाद। बहुत सारे लोग लव मैरिज कर सकते हैं, युवा युवती। संतान से आपको काफी लाभ होगा, भौतिक सुख से काफी लाभ होगा। नए इलेक्ट्रॉनिक सामान आप खरीदने की योजनाएं बना सकते हैं और खरीद भी सकते हैं। नए वाहन, नए घर खरीदने का योजना बना सकते हैं। हर अनैतिक संबंध से आपको दूर रहनी होगी। राहु की दृष्टि शुक्र पे पड़ रही है, गलत काम से आपको दूर रहना होगा। तो बारह नवंबर दो हज़ार तेईस को दस बज के अड़तीस मिनट पर शुक्र चंद्रमा के नक्षत्र में रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रिजल्ट आएगा। चौबीस नवंबर दो हज़ार तेईस को छह बज के तैंतीस मिनट पर शुक्रदेव चले जाएंगे मंगल के नक्षत्र में। मंगल आपकी कुंडली में प्रबल योग कारक ग्रह हैं। मंगल आपके कुंडली में आपके भाग भाव के स्वामी हैं और मंगल आपकी कुंडली में धन भाव के स्वामी हैं। अब मंगल आपके भाग भाव में बैठे रहेंगे।
खर्च की कमी रहेगी। शनि की साढ़े साती चल रही है, इस समय शनि जो है डायरेक्ट हुए रहेंगे और शनि रहेंगे शतभिषा नक्षत्र में, राहु के ही नक्षत्र में। तो थोड़ा सा स्वास्थ्य पर आपको ध्यान देना होगा। विदेश से आपको काफ़ी लाभ मिलने जा रहा है, भाग आपका काफ़ी प्रबल रहेगा, पराक्रम आपका काफ़ी प्रबल रहेगा। इस समय आपको यानी 12 नवंबर 2023 से लेकर 24 नवंबर 2023 तक शुक्र के रिजल्ट्स आपके बहुत अच्छे होंगे। 24 नवंबर 2023 से लेकर 6 नवंबर 2023 तक भी शुक्र के रिजल्ट्स आपको काफ़ी अच्छे रहेंगे जब शुक्र मंगल के नक्षत्र में रहेंगे। मंगल आपको काफ़ी लाभ पहुंचावेंगे, खर्च में कमी करावेंगे, पराक्रम आपका काफ़ी बढ़ा हुआ रहेगा। बढ़े हुए पराक्रम से किसी से भी आप निपटने के लिए तैयार होंगे। भाग आपका काफ़ी प्रबल रहेगा। प्रशासन से आपको काफ़ी लाभ होगा, पिता से काफ़ी लाभ होगा, माता से काफ़ी लाभ होगा। 24 नवंबर 2023 से 30 नवंबर 2023 तक जब तक शुक्र रहेंगे कन्या राशि में, आपके लिए अच्छे रिजल्ट्स लेके आएंगे। आपको करनी क्या है, शुक्र के मंत्रों का जरूर जाप करनी है। ओम द्राम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः, ओम द्राम द्रीम द्रौम स शुक्राय नमः। साथ ही साथ हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करना है। शिवलिंग पर जल जरूर चढ़ाना है। शिवलिंग पर शुक्रवार को जल, दूध, मध, मिश्री, घी मिला के पंचामृत बना के आप जरूर चढ़ावें और इस मंत्र का जाप करें। ओम रुद्राय नमः, ओम भगवते रुद्राय नमः, ओम भगवते रुद्राय नमः। तो कुल मिलाकर शुक्र का राशि परिवर्तन नीच के होने के बावजूद शुक्र रहेंगे सूर्य के नक्षत्र में, तो ये भी आपको अच्छे रिजल्ट देंगे। शुक्र रहेंगे चंद्रमा के नक्षत्र में, ये भी आपको अच्छे रिजल्ट देंगे। शुक्र रहेंगे मंगल के नक्षत्र में, ये भी आपको अच्छे रिजल्ट देंगे। महिलाओं का केवल अपमान नहीं करना है। शुक्रवार को कुछ बच्चियों को मीठा भोजन करानी है, चॉकलेट बांटनी है आपको। दाम्पत्य जीवन से थोड़े से तनाव रहेंगे, उसको आप अपने विवेक से दूर करें। तो मीन राशि वाले, शुक्र का राशि परिवर्तन बुरा नहीं होने जा रहा आपके लिए, ठीक ठाक है। तो सभी राशि वालों के लिए शुक्र का राशि परिवर्तन जो नीच के हैं शुक्र, जिसका विवरण, विवरण मैंने आपको दिया, उम्मीद है कि आप ये इसको, इस एपिसोड को काफ़ी पसंद करेंगे। आप, आप मेरे चैनल Nakshatravani को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।